नमस्कार दोस्तों, Chandan classes Prayagraj में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय आय। देखते हैं, किसी देश के नागरिकों द्वारा, किसी देश के नागरिकों द्वारा एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित वस्तुओं सेवाओं वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मूल्य अंतिम मूल्य, ये देखिए, अंतिम मूल्य अंतिम मूल्य राष्ट्रीय आय कहलाता है। अब देखिए, एक वित्तीय वर्ष क्या है? एक वित्तीय वर्ष जैसे दिया है, एक वित्तीय वर्ष क्या होता है? एक वित्तीय वर्ष मतलब होता है एक अप्रैल से शुरू होगा इकतीस मार्च तक, ठीक है। ये देखिए, एक अप्रैल से एक मार्च तक है। अब अंतिम मूल्य क्या है? दो शब्द है यहाँ पे, वित्तीय वर्ष और अंतिम मूल्य। अंतिम मूल्य क्या है? अंतिम मूल्य का मतलब होता है बाजारी मूल्य। जो आपको बाजार में मूल्य मिलता है, अगर किसी वस्तु को आप बेचते हैं, आपको पैसा देता है, तो जिस मूल्य पे आप बेचते हैं वो आपका बाजार मूल्य हो गया। अंतिम मूल्य मतलब बाजार मूल्य, ठीक है। देखिए, अब राष्ट्रीय आय की विशेषता देखती है। राष्ट्रीय आय मौद्रिक रूप में प्राप्त की जाती है। जो आपका राष्ट्रीय आय प्राप्त होगा वो पैसे के रूप में प्राप्त किया जाएगा, ठीक ना, रोकड़ा जिसे बोलते हैं, कह सकते हो। राष्ट्रीय आय एक वित्तीय वर्ष के लिए गणना की जाती है। जो आपकी राष्ट्रीय आय होगी वो आपकी एक वित्तीय वर्ष के रूप में गणना की जाएगी, ठीक है। एक वित्तीय वर्ष, जैसा आपने बताया, जैसे मैंने बताया आपको, एक वित्तीय वर्ष होना चाहिए राष्ट्रीय आय गणना के लिए, ठीक है। राष्ट्रीय आय वस्तुओं एवं सेवाओं, वस्तुओं एवं सेवाओं के उस मूल्य का योग है जो अंतिम उपभोक्ता द्वारा वाहन किया जाता है। अंतिम उपभोक्ता, ठीक है, अंतिम उपभोक्ता द्वारा वाहन किया जाता है। अंतिम उपभोक्ता क्या होता है समझिएगा। आपने गेहूं का उत्पादन किया, आप प्रथम उपभोक्ता। फिर आपको, आपने गेहूं को बाजार में ले गए, वहाँ में बेच दिया, फिर गेहूं से उसने इसको आटा बना दिया, फिर आटे को उसने बेच दिया, तो आटे के बाद फिर रोटी बनाया, रोटी बना के बेच दिया, या ब्रेड बनाया, ब्रेड बना के बेच दिया। जो इसका जो ब्रेड वाला जो बेचा जिसने, वो अंतिम उपभोक्ता हो गया। क्योंकि ब्रेड का आप कोई टूटा हुआ रूप बनेगा नहीं कि ब्रेड से ही कुछ और बन जाए जिसको बेचा जा सके। हाँ, अगर ब्रेड से कोई और चीज़ बना ली जाए जो बेचा जाए, ठीक है, तब वो जो बेचेगा वो अंतिम उपभोक्ता हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय में उत्पादन क्रियाविधियों को शामिल किया जाता है, ठीक। राष्ट्रीय आय आय उत्पादन का प्रवाह है। राष्ट्रीय आय उत्पादन का प्रवाह है, ना कि स्टॉक। स्टॉक नहीं है, केवल उत्पादन का प्रवाह है। अब देखिए ये प्रवाह और स्टॉक में अंतर क्या होता है, फ्लो क्या होता है और स्टॉक क्या होता है। एक निश्चित समय अवधि में किया गया उत्पादन, एक निश्चित समय अवधि में किया गया उत्पादन आपका प्रवाह कहलाता है या फ्लो कहलाता है। स्टॉक क्या है? एक निश्चित समय पर की गई गणना, एक निश्चित समय पर की गई गणना स्टॉक कहलाती है। ठीक है। अब देखिए राष्ट्रीय आय में शामिल होने वाले मद, राष्ट्रीय आय में क्या-क्या चीज़ें शामिल की जाती हैं। ठीक है, एक वर्ष में किया गया उत्पादन शामिल होगा, जैसा एक वित्तीय वर्ष की बात की गई थी, चाहे एक वर्ष की बात की जाए चाहे एक वित्तीय वर्ष की बात की जाए। ठीक है, कर्मचारियों द्वारा प्राप्त होने वाली आय उसको भी शामिल किया जाता है। ब्याज प्राप्तियाँ, जो ब्याज प्राप्त की जाती है वो भी शामिल किया जाता है राष्ट्रीय आय में। ठीक है, और सरकार द्वारा निःशुल्क उपलब्ध कराई गई सेवाएँ ये भी शामिल किया जाता है। बैंकों की आय ये भी शामिल किया जाता है। सरकार द्वारा किया जाने वाला सैन्य खर्च, सैनिक पर खर्च, वो भी राष्ट्रीय आय में शामिल किया जाता है। ठीक है, अब देखिए राष्ट्रीय आय में क्या-क्या चीज़ें शामिल नहीं होंगी। राष्ट्रीय आय में क्या-क्या चीज़ें शामिल नहीं होंगी, इसमें आपका क्या है, गत वर्ष स्टॉक, जो पिछली बार का स्टॉक है जिसे गत आय में शामिल किया गया हो उसको शामिल नहीं, उसको जो है राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाएगा। उधारी की पुनः प्राप्ति, आपने उधार दिया था, अगर आप उसको पुनः प्राप्त करते हैं तो नहीं शामिल किया जाएगा। घरेलू कार्य जैसे खाना बनाना, ये सब चीज़ें, घरेलू कार्य जो जो चीज़ें हैं वो चीज़ राष्ट्रीय आय में बिल्कुल शामिल नहीं होंगे। आपको किसी ने गिफ्ट दिया है वो भी राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं होगा। शेयरों की बिक्री से प्राप्त होने वाली आय, इसको भी राष्ट्रीय आय में नहीं रखा जाता है। ठीक है, पेंशन, वजीफा, जो भत्ता मिलता है, हस्तांतरण जो चीज़ें होती है, जैसे आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ठीक है ना, वो चीज़ें उस पर जो है राष्ट्रीय आय नहीं प्राप्त होता है, ये राष्ट्रीय आय का हिस्सा नहीं है।
अब देखिए, पुरानी वस्तु की बिक्री से प्राप्त जो प्राप्त आय होगी वो राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाएगा। सट्टेबाजी और लॉटरी से प्राप्त जो आय होती वो राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं होगा। ठीक है, अब देखिए, जिसके कारण से उत्पन्न हो तो, जिसके कारण से उत्पन्न हो तो राष्ट्रीय आय में शामिल होगा, चूँकि उत्पादन होगा तो आय भी प्राप्त होगा। हम ये कहते हैं अगर कहीं पे उत्पादन होता है, अगर चूँकि उत्पादन किसी चीज़ का किया जाता है और उत्पादन किया जाएगा, जाहिर सी बात उससे आप आय तो प्राप्त करेंगे ही। अगर आय आप प्राप्त करते हैं तो आपको राष्ट्रीय आय में वो राष्ट्रीय आय में शामिल किया जाएगा। ठीक है, भारत में राष्ट्रीय आय, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़सठ में दादा भाई नौरोजी ने किया था। इनकी पुस्तक poverty and un British rule in India है। इस पुस्तक में जो प्रति व्यक्ति आय थी वो बीस रुपये थी। प्रति व्यक्ति आय जो है बीस रुपया था, ठीक, बीस रुपये था। और उन्नीस सौ ग्यारह बारह में फ्लिंडे सिराजे जो है, जो सिराजे हैं, सिराज हैं, इनके द्वारा प्रति व्यक्ति आय उनचास रुपये बताई गई थी। प्रति व्यक्ति आय उनचास रुपये बताई गई थी। बी के आर वी राव सर्वप्रथम विज्ञान वैज्ञानिक आधार पर राष्ट्रीय आय की उन्होंने गणना किया था। जो बी के आर वी राव है, ये आपके राष्ट्रीय आय सलाहकार जो समिति गठित किया गया उसमें भी सदस्य रहे हैं। इन्होंने ही वैज्ञानिक दृष्टि से बताया कि राष्ट्रीय आय की गणना कैसे किया जाए। तब इन्होंने राष्ट्रीय आय को, राष्ट्रीय आय छिहत्तर रुपये, यह लगभग उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस उन्होंने बताया था। ठीक है, स्वतंत्रता के समय देश की प्रति व्यक्ति आय दो सौ अट्ठाईस रुपये, दो सौ अट्ठाईस रुपये है। चार अगस्त उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीय आय समिति की स्थापना किया गया। चार अगस्त उन्नीस सौ उनचास, चार अगस्त उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीय आय समिति की स्थापना किया गया। इस समिति के अध्यक्ष पीसी महालनोबिस, कौन है? पीसी महालनोबिस। सदस्य कौन कौन से हैं मैंने बताया ना आपको, R sorry D R Gadgil, V K R V Rao इसके सदस्य हैं। और अध्यक्ष कौन से हैं? पीसी महालनोबिस हैं। अब देखिएगा, जो राष्ट्रीय आय समिति के जो सलाहकार थे, मतलब किसके सलाह पे ये समिति बनाई गई थी, राष्ट्रीय आय जो समिति है ये किसके सलाह बनाई गई, तो साइमन कुजनेट्स। कौन है? साइमन कुजनेट्स, ये जो है ये साइमन जो कुजनेट्स हैं, इनके सलाह पर ही राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था। इस राष्ट्रीय आय समिति के द्वारा यह निर्णय लिया गया कि राष्ट्रीय आय की गणना के लिए एक स्थायी एक स्थायी संगठन बनाया जाए। इस समिति के सिफारिश के आधार पर सीएसओ का गठन किया गया। यह देखिए, सीएसओ का मतलब राष्ट्रीय आय समिति के द्वारा सीएसओ का गठन किया गया। ठीक, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना करने का कार्य, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना करने का कार्य जो है सीएसओ का है। अगर कहा जाए, अगर आपसे कहा जाए कि जैसे कि राष्ट्रीय आय का गठन, राष्ट्रीय आय समिति का गठन कर दिया गया, उसके अध्यक्ष पीसी महालनोबिस हैं और राष्ट्रीय आय जो समिति है इसके सलाहकार थे साइमन कुजनेट्स, तो इन लोगों ने जब राष्ट्रीय आय समिति बन गई तब उनके सलाह पर किसका गठन किया गया? सीएसओ गठन किया गया। अब जब सीएसओ गठन हो गया तो सीएसओ क्या काम है? केवल एक ही काम है, राष्ट्रीय आय का गणना करना। सीधी सीधी बात है। ठीक है, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय इसका फुल फॉर्म है, के द्वारा किया जाता है। सीएसओ की स्थापना मई उन्नीस सौ इक्यावन में तथा इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है। सीएसओ का प्रथम, सीएसओ द्वारा प्रथम 1956 में आंकड़े जारी किए गए। 1948 और उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ पैंसठ जो है आधार वर्ष, इसी आधार वर्ष के आधार पर इसकी गणना की गई थी। आ, जो आंकड़े जारी किए जाते हैं किस आधार वर्ष पर जारी किए जाते हैं? 1948 और उनचास से उन्नीस सौ चौंसठ और पैंसठ के आधार वर्ष पर। 1948 उन्नीस सौ उनचास के अनुसार राष्ट्रीय आय की गणना जिसे कन्वेंशनल जो है सीरीज कहा जाता है, कन्वेंशनल जो है सीरीज बोला जाता है इसके। वर्तमान में सीएसओ के स्थान पर एनएसओ का गठन किया गया है। एनएसओ क्या है? राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन है, इसका फुल फॉर्म है ये। इसका मुख्यालय क्या है? नई दिल्ली में है। स्थापना जो है इसका 23 मई 2019 को किया गया। एनएस देखो N S S O plus C S O दोनों मिलाकर एनएसओ का गठन किया गया। इसका मतलब ये है अब दोनों अस्तित्व में नहीं है। कौन कौन अस्तित्व में नहीं है? एनएसएसओ नहीं है और सीएसएसओ भी अस्तित्व नहीं है। इन दोनों को जब मिलाकर एनएसओ का गठन कर दिया गया है। सॉरी मैं बार शायद गलत बोल दिया हूँ। ये देखिए एनएसओ, एनएसएसओ और प्लस सीएसओ, इन दोनों को मिलाकर किसका गठन कर दिया गया है? एनएसओ का गठन कर दिया गया है। ठीक है, अब जब दोनों को मिलाकर गठन तीसरे का कर दिया गया है तो इसका मतलब दोनों का अस्तित्व समाप्त हो गया है। अस्तित्व में समाप्त हो गया है, उनके स्थान पर कोई और उसका जगह ले लिया है। ठीक है, अब इसका कार्य क्या है? राष्ट्रीय आय का गणना करना।
देखिए, जनवरी 2015 के आधार, जनवरी 2015 को आधार वर्ष को आधार वर्ष 2015 को आधार वर्ष 2004-2005 के स्थान पर, एक मिनट थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जनवरी 2015 में जो आधार वर्ष था 2005 2006 2004 2005 था, उसके स्थान पर 2011 को स्वीकार किया गया। मतलब इसको समझिएगा थोड़ा सा, 2015 में यह निर्णय लिया गया कि जो इसके पहले 2004 और 2005 आधार वर्ष था, उसके स्थान पर कौन सा आधार वर्ष चुना गया है, 2011 और 2012। ये चीज़ चुना कब गया, 2015 में। वो लिखने का थोड़ा सा मिस्टेक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। वर्तमान में आपका आधार वर्ष कौन सा है, ग्यारह बारह। ये ग्यारह बारह कब चुना गया था, 2015 में। अब तक।